आकाशवाणी के स्थानीय प्रसारण सेवा का ये छिंदवाड़ा केंद्र है। फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन एक सौ दो दशमलव दो मेगा हर्ट्ज पर। हमारे स्टूडियो की घड़ी में दोपहर के ठीक बारह बजे हैं। आप सुनेंगे फरमाइशी फिल्मी गीतों का कार्यक्रम अनुरोध।
Madhya Pradesh का एक छोटा सा शहर है छिंदवाड़ा, जो महाराष्ट्र की सीमा पर है। वहाँ आकाशवाणी केंद्र नया नया खुला था और ये वो दिन थे जब हम बीएससी कर रहे थे, पढ़ाई के दिन थे और रेडियो पर ये कहा गया कि कैजुअल अनाउंसर्स और कंपेयर्स की ज़रूरत है। उन दिनों में वार्ताएँ करने के लिए आकाशवाणी जाना होता था और ये बड़ा मज़ेदार होता था कि कॉलेज में आप पढ़ते हैं और रेडियो पर आपकी आवाज़ आती है और दोस्त लोग कहते हैं, यार ये वाला गाना दूसरे नंबर पर और ये वाला गाना पहले नंबर पर बजा देना, तो हम फलां से कह देंगे वो सुन लेगी। ये वो वाले दिन थे। और अचानक जब कॉम्पेयर के तौर पर आकाशवाणी छिंदवाड़ा में प्रवेश मिल गया तो पढ़ाई के साथ एक नया रास्ता खुल गया। वहाँ Awadhesh Tiwari जी से मुलाकात हुई। अवधेश जी एक बड़े सरल हृदय व्यक्ति, उनसे बहुत कुछ सीखा। वो रेडियो में पहले गुरु बने हमारे। अवधेश जी के बारे में आपको बताएँ कि उनका एक हाथ नहीं है और मैग्नेटिक टेप का ज़माना हुआ करता था। वो एक ओपन टेप होता था जिसको सीटीआर पर चढ़ाया जाता था, कुछ इस तरह का एक्शन उसका होता था। तो हम लोग अपने हाथों से बड़ा संभाल के बैलेंस करके टेप को चढ़ाया करते थे और अवधेश जी को देखते थे कि वो एक ही हाथ से टेप को मशीन पे यूँ रखते थे और यूँ करके और चढ़ा देते थे। तो हमको वो कोई जादू लगता था। वहाँ रह के रेडियो के संस्कार आए, काफ़ी सारी चीज़ें सीखी और अब जाकर पता चला कि अवधेश जी कविताएँ लिखते रहे हैं और आज उनकी एक कविता मैं आपके लिए पेश करने जा रहा हूँ। ये कविता सुनाने से पहले आपको बता दूँ कि इस कविता को सुनने के दौरान आपको कल्पना करनी होगी छूटी लाइन की, रेलवे की गाड़ी की, और वो गाड़ी बहुत छोटे-छोटे गांवों से होकर गुजर रही है और पास के एक बड़े शहर की तरफ जा रही है और गांव के ऐसे लोग जिन्होंने कभी रेल नहीं देखी, पहली बार एक सज्जन रेल का सफर कर रहे हैं। लेके बिंडल पुटकी टूरा टूरी और लुगाई रे, पहली दफे रेल में चढ़ गए छिद्दी छिद्दन दाई रे। चह गई थे कि दई रेल ने लंबो पूंगा रे दादा, चह गई थे कि दई रेल ने लंबो पूंगा रे दादा, सटने हो गए प्राण सूख गए छिद्दी आधे से ज्यादा।
रेल की सीटी से छिद्दी आधे से ज़्यादा सूख गए, सटने हो गए प्राण, सूख गए छिद्दी आधे से ज़्यादा। भग भग कारो धुआँ देख के छिद्दन बोली, ई बाई। जैसे ही सर की रेल की छिद्दी बोले, जय माता दाई। छुक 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 सुनके चारई की आँखें भराई रे, पहली दफे रेल में चढ़ गए छिद्दी छिद्दन दाई रे। अब आगे देखिए कि जरई सरखे रुक गई गाड़ी, जरई सरखे रुक गई गाड़ी, तो मुन्ना ने पूछो काहे? छिद्दी बोले चुप्पई रह तू, सिंगल दे है जबई जाहे। सिंगल भाव तो चली रेल फिर, मुरहा बजान लगो तारी, दुई टूरन के बार पकड़ के ठाड़ी हो गई महतारी। लहकत लहकत चली रेल फिर मड़का हांडी आई रे, पहली दफे रेल में चहगे छिद्दी छिद्दन दाई रे। मड़का हांडी से डब्बा में चहगी एक डुकरी दाई, मुर्रा फूटा नड्डा खारा डलिया में बेचन लाई। मुन्ना ने मुन्नी खे देखो, मुन्नी ने महतारी खे, महतारी छिद्दी खे देखे, छिद्दी डरिया वारी खे। अब छिद्दी सोच रहे हैं खा लो, अब छिद्दी सोच रहे हैं खा लो, काया है आनी जानी। लये चार नड्डा फिर उनने खान लगे चारई प्राणी। नड्डा खाके फिर छिद्दी ने अद्धी बिड़ी जलाई रे, और पहली दफे रेल में चह गए छिद्दी छिद्दन दाई रे। पुंगा मारत मारत भैया रेल पहुँच गई छिंदवाड़ा। सबसे पहले मुन्ना उतरो पकड़ पिजामों को नाड़ा, फिर छिद्दी छिद्दन सब उतरे ठेसन के बाहर आए, फिर छिद्दी छिद्दन सब उतरे ठेसन के बाहर आए, और सुकलू ढाना कना निकर गए, दो दिन मिजवानी खाए। दो दिन तक वे खूबई घूमे गोलगंज इतवारी में, कभी दिखावे लाल बाग में और कभी बुधवारी में। खाए खूब बर्फ के गोला, खूब जलेबी खाई रे, पहली दफे रेल में चह गए छिद्दी छिद्दन दाई रे। अब रेल यात्रा समाप्त होने को आई है और सब उदास हो रहे हैं। दो दिन बीते, दो दिन बीते छिंदवाड़ा से लौटन की बिरिया आई। हिलक हिलक के चारई रोए, हिलक हिलक के चारई रोए, बिंडल पुटकी बंधवाई। गाँव लौट के आ गए छिद्दी, गाँव लौट के आ गए छिद्दी, मगर रेल खे नहीं भूले। जब तक ज़िंदा रहे आँख में रात दिना रेलई झूले, जब तक ज़िंदा रहे आँख में रात दिना रेलई झूले।
मरती बिरिया इतई बोली, मरती बिरिया इतई बोले, मेरो ठेसन आगो रे। अब सिंगल दे दे प्रभु जी ने, मैंने टिकट कटालव रे, मैंने टिकट कटालव रे। छुक छुक मेरे प्राण चले, छुक छुक मेरे प्राण चले, प्रभु के घर राम दुहाई रे। पहली दफे रेल में चहगे, छिद्दी छिद्दन दाई रे। पहली दफे रेल में चहगे, छिद्दी छिद्दन दाई रे।